गोरक्पूर नीयोंस से बात करते हुए जुलादिकारी केविजिन पांजन ने सौमित्वी योजना की उपयोगता के सम्बंध में जानकारी दी जिलादिकारी के विजन पांजन ने बताये कि स्वामित्वे योजना भारत सरकार की योजना है स्वामित्वे योजना के तहट ड्रोन कैमरे द्वारा गाउं की भूमी का सर्वे कराकर डिज्चल खसरा खतोनी तयार किया जाएगा जिससे जमीनी विवाद को खत्म हो सके इस योजना की एक नई रूप रेखा तयार होगी जिसमें नाला यूम सड़क बनाने में आसानी होगी और ग्राम पंचायत इसे रिविन्यों के रूप में भी प्रियोग कर सकती है जिम ने बताये कि जिले में 3000 से उपर गाउं है सबसे पहले इस योजना की शुरुवात 10 गाउं से की जाएगी जिसमें 3 गाउं में सर्वे का काम सुरू हो गया है फिर धीरे धीरे 6 गाउं में एक एक करके इस योजना की शुरुवात की जाएगी इस संबन में गोरगपूर नियूस से बात करते हुए जिलादिकारी केव जिन पान जिन ने कहा में रोड बनाना कहा नाली बनाना कहा कडंजा बनाना स्कूल कहा इस देव का वैसे शेहर में कैसे प्लैनिंग होता है वैसे ये गाओं में हो जाता है बहुत बढ़िया से फिर दूसरा है जो जमीन समंदित बहुत सारे विवाद आवादी चेतर में होता है उसी का वहाँ से ही मोखे पर निस्तारण हो जाएगा और तीसरा है कोई भी आग नहीं आपने जमीन नापना चाहता है तो लेकपल कणंगों को दोड़ने कोई जरूरत नहीं बाविशे में अपने मोबेल के जरिये से साफ्टवेर के जरिये से आराम से तसली हो सकता है तो मेरा जमीन इतना है वो लंबाई चोड़ा इतना है इतना है इतने इंट्राक्ट है इसी का अभिनोब प्रियास का जो परिनाम है अक्तोबर दो में जो कितने ये दस गाओं हम लोग सेलक किये उनी लोग का प्रापर्टी कार्ड साशनमादी हमसे बाठा जाएगा उसका अभी काम प्रगदी पर है ये पहल अभी तो गोरगपुर में तकरीबन तीन हजार गाओं है दस गाओं का पाइलेट प्राजेक में शुरू हो रहा है ये ये सफल रहेगा तो फिर आगे एक दो साल में पूरे गाओं में डिजिटल नजिर नक्षा मिलेगा और एक विक्षित योजना बन जाएगा हर गाओं में वो गाओं भी शहर जेसे दिखने लगेगा और वहां का विकास सुविदा भी शहर जेसे मिलेगा और बविशे में जो जमीन का सम्मंदित जगड़ा होता कितने होता है वो सारे हाल हो जाएगा उसका प्रयास ही स्वामित विश्वाइब